WOODLAND. WOODLAND जूतों के सबसे बड़े और प्रीमियम ब्रांड में शामिल है। कुछ लोग इसे विदेशी कंपनी मानते हैं, लेकिन इसकी शुरुआत दिल्ली में हुई। वर्तमान में इसकी ब्रांड वैल्यू 1250 करोड़ रुपए है। जानिए कैसे बंटवारे के कारण WOODLAND के नींव पड़ी। मिडिल ईस्ट से लेकर हांगकांग और दुबई तक WOODLAND की पहुँच है। इसकी कमाई के 75 फ़ीसदी हिस्से में भारत का योगदान है। कंपनी की शुरुआत उस एरो क्लब से हुई जो 80 के दशक में कनाडा और रशिया के लिए विंटर बूट बनाता था। एरो क्लब की स्थापना दिल्ली के अवतार सिंह ने की। यूँ तो अवतार सिंह सत्तर के दशक से जूतों के कारोबार से जुड़े थे, लेकिन अपना खुद का कोई ब्रांड नहीं था। इसलिए 1980 में एरो क्लब की शुरुआत की कंपनी का सबसे बड़ा पार्टनर था रशिया। उन्नीस सौ बानवे में जब सोवियत संघ का बंटवारा हुआ तो मार्केट बिखर गया। भारत से रूस पहुँचने वाले ऑर्डर रातों रात रद्द हो गए। रशिया के लिए तैयार हुआ जूतों का बड़ा स्टॉक परेशानी की वजह बन गया। यूँ पड़ी WOODLAND की नींव। रूस के मार्केट कमजोर पड़ने का सीधा असर अवतार सिंह पर पड़ा, क्योंकि उनके स्टॉक में वो रफ टफ जूते थे जो खास तौर पर रूस के सर्द मौसम के हिसाब से बनाए गए थे। वो हैंडमेड जूते थे जिसे मोटे लेदर को सिलकर तैयार किया गया था। सोल हार्ड रबर के लगाए गए थे ताकि जूते लंबे समय तक चल सके। अवतार सिंह ने उन जूतों को भारत में बेचने का फैसला लिया। उन जूतों को WOODLAND ब्रांड नेम से भारतीय बाजार में उतार दिया गया। शुरुआती दौर में दिल्ली के कनॉट प्लेस में दो शोरूम ब्रांड आउटलेट बनाए और इन्हें बेचना शुरू किया। मजबूत और लंबे समय तक चलने वाले इन हैंडमेड जूतों को काफ़ी पसंद किया गया। समय के साथ इसकी पॉपुलैरिटी इतनी बढ़ी कि देश भर में कंपनी के 600 ब्रांड आउटलेट बन गए। शुरुआती दौर में जूतों को ब्लैक, खाकी, ऑलिव और कैमल कलर स्कीम के साथ पेश किया गया। समय के साथ भारतीय युवाओं के बीच इस ब्रांड ने अपनी अलग पहचान बनाई। एसेसरीज मार्केट में भी पहचान बनाई। शू ब्रांड स्थापित होने के बाद अवतार सिंह ने एक एडवेंचर ब्रांड की पहचान बनाने के लिए ट्रैकिंग शूज और बैग्स लॉन्च किए। धीरे धीरे कंपनी ने ऐसे कई प्रोडक्ट लॉन्च किए जिसके जरिए सीधे तौर पर युवाओं को टारगेट किया गया। युवाओं के लिए पेश किए गए कंपनी के प्रोडक्ट्स को काफ़ी पसंद किया गया। वर्तमान में नई पीढ़ी के साथ कंपनी को आगे बढ़ाने का काम अवतार सिंह के बेटे हरकीरत सिंह कर रहे हैं। दिल्ली के हिंदू कॉलेज से ग्रेजुएशन और हार्वर्ड बिजनेस स्कूल व Russian State University of Trade and Economics से पढ़ाई करने के बाद वो अब ब्रांड के मैनेजिंग एडिटर की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं। भारतीय युवाओं की पसंद ही बदलाव की प्रेरणा। हरकीरत कहते हैं, चीन के बाद भारत जूतों का दुनिया का सबसे बड़ा सप्लायर है। वह मानते हैं कि ब्रांड को आगे बढ़ाने के लिए चुनौतियों का होना जरूरी है। वह कहते हैं, भारत में भी चुनौतियां कम नहीं हैं। इसका ध्यान रखते हुए युवाओं की जरूरत के मुताबिक जूतों को डिजाइन कराते हैं और हर महीने कोई ना कोई नया डिजाइन पेश करते हैं। सप्लाई चेन को ध्यान में रखते हुए पसंद आने वाले प्रोडक्ट को वापस मंगाते हैं और नए प्रोडक्ट लॉन्च करते हैं। भारतीय युवा किसी एक ब्रांड से बंधकर नहीं रहते। यही वजह हमें खुद में बदलाव लाने और कुछ नया पेश करने के लिए प्रेरित करती है।